उन्होंने मेरी सीटी स्कैन रिपोर्ट देखी और जब वो देखी तो वो चौंक के मेरी तरफ देखा नर्स ने। मैंने कहा आप दस स्क्वाट मार के बताओ। मैंने स्क्वाट मारे तो मुझे मेरा जो सैचुरेशन था वो एकदम वीडियो। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं दिव्यांशु, स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। दोस्तों, कि आजकल एक स्पेकुलेशन होने लग गया है कि बी एफ सेवन चाइना से आ चुका है इंडिया में, दो तीन लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं, चाइना में बड़ा कहर मचा रहा है, फलाना ढीमकाना, मीडिया इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही है। एक्चुअली ऐसा कुछ है नहीं। मेरे कुछ दोस्त हैं चाइना में जिनसे मेरी बात हुई, उन लोगों ने बताया कि चाइना में अभी मौजूदा हालात में 60 परसेंट स्प्रेड हुआ है, 60 परसेंट लोगों को कोविड हो रखा है, बट डेथ रेट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। सौ में से एक इंसान अगर उसकी कोई पुरानी मेडिकल सिचुएशन है तो उस वजह से उसकी डेथ हो रही है, लेकिन कोविड से किसी की डेथ नहीं हो रही है। रिकवरी रेट बहुत फास्ट है, तीन से चार दिन में लोग रिकवर होकर चलते फिरते शुरू हो रहे हैं। ये हालात है अभी। तो आप डरिए मत प्लीज, और मीडिया के न्यूज़ वगैरह को फॉलो ना करें आप लोग, जितना ज़्यादा हो सके अपने आप को न्यूज़ से बचा के रखें, क्योंकि न्यूज़ आपको ज़्यादा डराती है। रियलिटी में कोविड भी इतना डरावना नहीं है जितना इन लोगों की न्यूज़ डरावनी होती है, तो इनसे आप बचें। रही बात कोविड की, तो हमारे देश के बड़े बड़े डॉक्टरों ने ये चीज़ बोल दी है क्लियर कट कि अगर कोविड आया भी बी एफ सेवन वेरिएंट तो यहाँ पे कुछ नहीं करेगा, कोई नुकसान नहीं करेगा किसी को भी। ये आपकी बॉडी में आएगा और निकल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा अगर ये आता है तो। नहीं आता है तो बहुत ही बढ़िया, हम तो हमारी लाइफ को जी रहे हैं मस्ती से। तो ये बातें इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि 2021 में मेरा कोविड का केस हुआ था डेल्टा वेरिएंट के टाइम पे, जो कि बिगड़ गया था और मैं बहुत परेशान हुआ था। एक्सपीरियंस अपना थोड़ा आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और ये शेयर करने के पीछे आपको डराना मेरा मकसद नहीं है। इसके पीछे का मकसद है आप लोग और ज़्यादा मजबूत बने, ज़्यादा बहादुर बने, अपनी क्षमता को पहचानें और लड़ें। इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, कोविड कोई बहुत बड़ा वो नहीं है। कहीं ना कहीं अब इस कोविड का असर खत्म होने लग गया है, हमें बस अपने यहाँ से मजबूत बनना है और हिम्मत रखनी है, दैट्स इट. तो बात करते हैं मेरे 2021 के डेल्टा वेरिएंट के एक्सपीरियंस की। जब ये डेल्टा वेरिएंट स्प्रेड हो रहा था और कई लोगों को अफेक्ट किया इसने बहुत बुरी तरह से, बहुत बुरा भी हुआ कई लोगों के साथ, मैं भी इसका शिकार बना। अप्रैल 2021, फर्स्ट अप्रैल 2021 को मुझे इसके सिम्टम आने शुरू हुए थे और मुझे फील हो गया था कि ये कोविड ही है, और मैंने टेस्ट करवाया आरटीपीसीआर और चार या पाँच अप्रैल को इसका रिजल्ट आया जो कि पॉजिटिव निकला, क्योंकि सारे सिम्टम्स मैं समझ गया था, बुखार, जुकाम, खांसी, गले में दर्द, मसल एक होना, ये सब चीज़ें बहुत क्लियर सिम्टम बता रहे थे मुझे। तो जब रिपोर्ट आई तो मुझे समझ में आ गया। तो फिर मैंने लोकल डॉक्टर से ऑनलाइन कंसल्ट किया, उन्होंने मुझे कुछ दवाइयाँ वगैरह दे दी, मैं लेता रहा। कोविड में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके लॉस ऑफ एपेटाइट को आप अवॉइड करें और खाना खा लें, अच्छे से खाएं, अपने आप को फ्यूल करते रहें, पानी पीते रहें। ये वायरस तभी बहुत जल्दी बाहर इवैक्यूएट होता है आपकी बॉडी से जब आप उसको ढंग से फ्यूल करते रहते हैं अपनी बॉडी को।
इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने के लिए बॉडी को चाहिए फ्यूल। अगर आप फ्यूल ही नहीं दोगे तो वो इम्यून सिस्टम काम कैसे करेगा? ये मेरे से गलती हो गई। मेरी वाइफ बेचारी मेरे पीछे पड़ी रहती थी कि आप खाओ, टाइम पे खाओ, पर मैं नहीं खा पाता था। मेरी वाइफ ने मेरी बहुत सेवा करी। पाँच तारीख को मेरी रिपोर्ट आई थी, छः सात आठ नौ दस, दस तारीख के करीब मुझे फील होने लगा कि मेरी तबीयत थोड़ी ज़्यादा बिगड़ रही है। दस तारीख को मेरी खांसी बढ़ने लग गई और मैं बहुत ज़्यादा खांसता था, सूखी खांसी आती थी और बहुत परेशान होने लगा। मेरा सैचुरेशन दस तारीख को तो मुझे याद है कि 91 92 पे था, लेकिन जब ग्यारहवां दिन आया, मतलब कि ग्यारह अप्रैल, उस दिन मेरी हालत इतनी बिगड़ी कि ग्यारह तारीख को तो मतलब मेरा सैचुरेशन 87 88 पे आ गया और मुझे कंजेशन होना शुरू हो गया और मुझे सांस नहीं आ रही थी। I was not able to breathe. तो मैंने अपनी वाइफ को कहा कि प्रिया, मुझे मेडिकल असिस्टेंस की जरूरत है, I need some oxygen support, I am not able to breathe on myself. उसको जो भी सही लगा, उसने अपने कुछ रिश्तेदार थे उसके जो डॉक्टर हैं, उनसे बात करी जो कि मुंबई में रहते हैं, और उनसे बात करी। फिर उन्होंने लोकल हमको एक रेफरेंस दिया बेंगलोर में, और उन डॉक्टर से फिर हमने बात करी और उन्होंने मुझे साफ बोला कि आपको जो सिम्टम है वो कहीं ना कहीं आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को अटैक करने वाले ही दिख रहे हैं, तो आप सबसे पहले अपना सिटी स्कैन करवाइए। मैं सिटी स्कैन करवा के आया और उसमें मुझे पता चला कि मेरा 45% लंग डैमेज हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम मेरा काम नहीं कर रहा था, नहीं के बराबर काम कर रहा था। तो जैसे ही वो रिपोर्ट आई और उन, मेरी वाइफ ने जब उन डॉक्टर को भेजी तो उन्होंने कहा कि आपको इमीडिएटली हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ेगा। जब मुझे डॉक्टर ने कहा कि आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ेगा तो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज था कि उस टाइम बेड नहीं मिल रहे थे। तो दोस्तों, जब डॉक्टर ने मुझे कहा कि आपको आपकी सिटी स्कैन की रिपोर्ट के हिसाब से आपको हॉस्पिटल में एडमिट हो जाना चाहिए, तो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज था बेड ढूंढना, क्योंकि हॉस्पिटल में बेड नहीं अवेलेबल थे। और कुछ गवर्नमेंट हेल्पलाइन नंबर्स मुझे मालूम थे जो मैंने अपनी वाइफ को सजेस्ट किए फ़ोन करने को। मेरी वाइफ ने कहा कि नहीं, आ, मैं आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल नहीं जाने दूंगी, मुझे पता है वहाँ क्या होता है, आ, आप मतलब इंसान जीता हो तो भी नहीं जिए। तो मैंने उसको कहा कि नहीं यार, मैं मेंटली बहुत प्रिपेयर्ड हूँ, बहुत स्ट्रांग हूँ, मैं मैं इससे डील कर लूँगा, मेरे को बस एक बार ऑक्सीजन सपोर्ट मिल गया ना तो मैं रिवाइव कर जाऊँगा, मेरे को बस ऑक्सीजन सपोर्ट की ज़रूरत है उस टाइम, क्योंकि कंजेशन फैल गया था मेरे अंदर। फिर भी बहुत मजबूती से मैं झेल रहा था उस चीज़ को, मैं डरा नहीं था। मेरी वाइफ ने एग्री नहीं किया हॉस्पिटल भेजना मुझे, और मेरी वाइफ ने फिर उन्हीं लोकल डॉक्टर को वापस फ़ोन लगाया, उनको कहा कि आप ही सजेस्ट करिए हमको प्राइवेट हॉस्पिटल में कहाँ जगह मिल सकती। उनकी सेटिंग से फिर हमको एक जगह पे बेड मिल गया, एक्सॉन स्पेशलिटी हॉस्पिटल, ये है इंदिरा नगर बेंगलोर में। और वहाँ पे डॉक्टर थे doctor Mallesh and doctor Amar. तो डॉक्टर अमर ने मुझे पहले ट्रीट किया, फिर डॉक्टर मल्लेश ने भी मुझे ट्रीट किया। They were amazing doctors to be very honest. उन्होंने मेरी जिस तरह से मेरा ध्यान रखा और जिस तरह से मुझे ट्रीट किया, मुझे पहले दिन से उम्मीद हो गई थी कि मैं बच जाऊंगा। तो मैं वहाँ पहुंचा, मुझे अच्छी तरह से याद है, मैं हॉस्पिटल पहुंचा सीधा। सबसे पहले मुझे इमरजेंसी में लेके गए। इमरजेंसी में ले जाके उन्होंने मेरी सीटी स्कैन रिपोर्ट देखी और जब वो देखी तो वो चौंक के मेरी तरफ देखा नर्स ने। तो मैंने उनको कहा मैडम क्या होगा, मैं बचूंगा या नहीं बचूंगा? मैं हंसते हंसते बोला। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप कुछ नहीं होगा आपको, आप फिक्र मत करें, ठीक हो जाएंगे आप। और उन्होंने मुझे इमीडिएटली ऑक्सीजन सपोर्ट दिया। फिर मुझे उन्होंने एडमिट किया, एडमिट करके वार्ड में भेजा और वहाँ पे मेरा इलाज शुरू हुआ। मुझे आज भी याद है जब डॉक्टर अमर पहली बार मुझे अटेंड करने आए तो उन्होंने आते ही मुझे कहा, दिव्यांशु जी तीन चीज़ें आपको बोल रहा हूँ, आप फॉलो करो, बाकी सब मैं संभाल लूंगा। वो तीन चीज़ें क्या थी?
एक तो मैं उल्टा होकर लेट जाऊँ, अपने सीने के नीचे तकिया लगा के, और मेरे को उसी सिचुएशन में रहना है, बस उल्टे ही लेटे रहना है। आपको आयुर्वेद के कई डॉक्टरों ने बताया होगा कि उल्टे लेटने से आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम सही काम करने लगता है, लंग तक हवा जाने लगती है। वही उन्होंने भी मुझे कहा करने को, मैंने किया। उन्होंने मुझे कहा आप खाना खाएँगे दोनों तीनों टाइम बराबर दवा के, ठीक है, आपको ये ये भूल जाना है एपेटाइट और ये सब, आपको खाना है तो खाना है, तीनों टाइम दबा के खाना है। मैंने कहा ठीक है। और उनका को कम से कम आठ से दस लीटर पानी रोज पीना है गर्म। मैंने कहा ठीक है, डन। दूसरे या तीसरे दिन उन्होंने मेरा ऑक्सीजन सपोर्ट हटा दिया। उन्होंने कहा आप इसके बिना रह के बताओ। गॉड्स ग्रेस मिरेकल था वो भगवान का कि मैं उसके बिना भी रह गया। जब शाम को वो वापस मेरा सैचुरेशन चेक करने आए तो वो 92, 94 तक आ चुका था, मतलब बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के दूसरे दिन। तो उन्होंने कहा कि you are recovering really good. और मुझे फिर हिम्मत आ गई। फिर मैंने अपना और ज़्यादा ध्यान दिया, बेटरमेंट की तरफ ध्यान दिया, मैंने और ज़्यादा खाया पिया, पानी पिया अच्छे से। स्टेरॉइड देते थे मुझे पता है, क्योंकि स्टेरॉइड के बिना मेरा लंग रिकवर नहीं हो सकता था, वो ज़रूरी हो गया था। तो ये सब चलता रहा और सातवां दिन आ गया मेरा हॉस्पिटल में। और सातवें दिन जब डॉक्टर मुझे देखने आए तो उन्होंने कहा कि हम आपको डिस्चार्ज कर सकते हैं, लेकिन एक शर्त पे कि आपको दस स्क्वाट मारने पड़ेंगे। तो <laughs> मैं एक बार तो घबरा गया, क्योंकि ऐसे में क्या होता है, आपको पता होगा जब कोविड होता है ना तो हार्ट रेट बढ़ जाता है और आपका जो सेचुरेशन है वो डाउन चला जाता है, है ना। तो ऐसे में ज़रूरी क्या होता है, आपका हार्ट रेट नॉर्मल हो जाए, हंड्रेड से ऊपर नहीं जाना चाहिए और सेचुरेशन 95 से नीचे नहीं जाना चाहिए। तो मेरा सेचुरेशन 98 पे आ चुका था सातवें दिन और मेरा जो हार्ट रेट था वो 100 से नीचे दिखा रहा था, उससे पहले ऊपर ही चलता था। तो मुझे डॉक्टर ने कहा आप 10 स्क्वाट मार के बताओ। मैंने स्क्वाट मारे तो मुझे मेरा जो सेचुरेशन था वो एकदम डाउनफॉल होकर 92 पे आया और मेरा जो हार्ट बीट था वो 135 पे गया। But within the fraction of minute वो वापस नॉर्मल हो गया। मेरा जो सेचुरेशन था वो 98 पे आ गया, 99 पे आ गया, सॉरी 99 प्लस हो गया। और मेरा जो बीपीएम था वो मेरा 100 से नीचे आ गया। तो डॉक्टर ने कहा you are fit, you can go, but with situational conditions. Number one, आप सीढ़ियाँ नहीं चढ़ेंगे एक महीने के लिए। नंबर टू, आपको रोज योगा और प्राणायाम करना है। नंबर थ्री, आपके खाने में एपेटाइट में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। नंबर फोर, आपको जो अच्छा लगता है वो आप खाएँगे, लेकिन खाना पूरा है आपको, पानी पीते रहना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और मैं घर गया, चार से पाँच दिन मुझे स्टेरॉइड लेने पड़े। फिर मेरे को स्टेरॉइड बंद करवा दिया डॉक्टर ने, उन्होंने कहा कि आप स्टेरॉइड लेना बंद करो। तो मैंने फिर अपना प्राणायाम शुरू किया, योगा शुरू किया। रेस्पिरेटरी एक वो मशीन आती है ना जिससे आप हवा को अंदर खींचते हैं और फिर वो बॉल हवा में रुकती है, वो मैं करने लगा। उससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ, मेरा लंग रिकवर होने लगा। तीन से चार महीने में मैं एकदम रिकवर हो गया। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि इस सब के पीछे जो मेरा मकसद है वो ये था कि मैं आप लोगों को इंस्पायर करूँ कि ऐसे सिचुएशन से घबराना नहीं चाहिए। आज जब इतना स्पेकुलेशन कर रही है मीडिया कि बी एफ सेवन इंडिया में आ रहा है, चाइना में हड़कंप मचा के आ रहा है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे बिल्कुल डर नहीं लग रहा है। क्यों? क्योंकि मैं सिचुएशन से डील करना सीख चुका हूँ। अब अगर मुझे होता भी है ना कोविड, तो मैं उससे बिना हॉस्पिटल जाए रिकवर होकर बता सकता हूँ।
अपने दिमाग की ताकत से, अपनी इच्छा शक्ति से, विल पावर से। और विल पावर से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती दोस्तों, ये मान के चलना आप लोग। इस सब के लिए मैं कुछ लोगों को बहुत शुक्रिया बोलना चाहता हूँ, बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया है इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में। सबसे पहले तो भगवान, जिन्होंने मेरे को ये हिम्मत दी कि मैं उससे लड़ सकूँ। तो भगवान से बड़ी ताकत कोई नहीं थी जिसने मुझे ये हिम्मत दी और मेरी मदद करी। उसके बाद मेरी वाइफ, जिसने मेरी रात दिन सेवा करी, मुझे बचाने के लिए हर दिन कोशिश करी उसने। उसके बाद मेरा भाई, क्योंकि जब मैं सिटी स्कैन करवाने गया था तब मेरे भाई ने मेरा पेमेंट किया था। सिटी स्कैन का जो भी बिल हुआ था वो मेरे भाई ने पे किया था, तो वो मेरे साथ था, मेरी और मेरी वाइफ के साथ, तो उसने हमको काफ़ी सपोर्ट किया उस टाइम पे। आ, उसके बाद मैं उन डॉक्टर्स को थैंक यू बोलना चाहता हूँ जिन्होंने मेरा इलाज किया, डॉक्टर अमर, डॉक्टर मलेश, जो कि उस वक्त एक्सॉन स्पेशलिटी हॉस्पिटल में थे, अभी भी शायद वहीं होंगे वो, या हो सकता है किसी और हॉस्पिटल में हो, मुझे नहीं पता, लेकिन I am very thankful to those doctors, क्योंकि उन डॉक्टर्स ने मुझे बचाया और उन्होंने मुझे बहुत हिम्मत दी, बहुत पॉजिटिविटी दी इससे लड़ने की। और उन्होंने मुझे मतलब बाद में तो उन्होंने मुझे बोल दिया यार फिट, आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, आप तो बिल्कुल एकदम एथलीट की तरह फिट हो चुके हो, मस्त रहो, एंजॉय करो लाइफ को। तो ये सब लोग मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़े फैक्टर हैं। और हाँ, सबसे बड़ा फैक्टर जो है, जो कि मेरे लिए बहुत हेल्पफुल रहे, वो था मेरी कंपनी, जिस कंपनी के लिए मैं काम करता था, मार्केट वन। उन्होंने मेरा इंश्योरेंस कर रखा था और उस इंश्योरेंस में मेरा पूरा हॉस्पिटल का जो एक्सपेंसेस था वो कवर हो गया। उन लोगों ने डे इन डे आउट मेरी हेल्प करी। हमारी जो एचआर मैनेजर हैं मिसेस सोफिया, फिर जो मेरे बॉस थे मिस्टर नवीन मितकिरी, इन सब लोगों ने मेरी बहुत हेल्प करी। इन्होंने, क्योंकि मैं और मेरी वाइफ तो उस सिचुएशन में थे नहीं कि हम लोग इंश्योरेंस वालों से डील कर पाते या उनसे बात कर पाते, तो ऐसे में सारे कोऑर्डिनेशन हमारे ऑफिस वालों ने किए। उन्होंने अश्योर किया कि हमारा इंश्योरेंस क्लेम हो जाए और हॉस्पिटल के बिल्स पे हो जाए टाइम पे। ये सब चीज़ें उन लोगों ने हमको फैसिलिटेट करी। I am very thankful to them. Thank you so much आप सब लोगों का, जिन सब लोगों ने मेरी हेल्प करी उस टाइम पे। और यही मेरी कहानी थी, यही मेरा एक्सपीरियंस था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था, ताकि आप लोग भी दिमाग से मजबूत बने, डरना बंद करें। आपको भगवान ने वो ताकत दी है कि आप हर चीज़ से डील कर सकते हैं। अपने विल पावर को स्ट्रॉन्ग करें, अपनी लाइफ के चैलेंजेस को ओवरकम करें। अगर आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Bell icon को एक्टिवेट करें ताकि हमारे अपडेट आपके पास आते रहें और हमें अपना सपोर्ट करते रहें और हम अपना प्यार देते रहें। Thank you so much.